हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू माई चैनल आरुजियोमेटिक्स आज हम इस वीडियो लेक्चर में देखेंगे राई सेट के बारे में सबसे पहले स्टार्ट करेंगे उसके बाद हमारे पास जो मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट ऑफ व्यू से एक्जाम में है वह हमारे पास लेंड सेट जो भी सीरीज होती है लेंड सेट के सेटलाइट की उसके बार में हम देखेंगे में उसका हमारे पास कौन से बैंड समरे पास स्पेक्ट्रल बैंड उसमें यूज होते हैं और कौन से सेंसर्स यूज होते हैं उसके बार में पढ़ेंगे और बाकी हमारे पास आ प्रिवेस लेक्चर में देखा था वह मिलनी हमने आयारस की जो सीरीज है सेटलाइट सीरीज है टोटल 18 है उसमें से में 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 तीन देखे थे एक उसियन सेट देखा था उसके बाद हमने हमने रिसोर्स एट भी देखा और हमने काटो सेट भी देखा तो मैंने यह जो तीन सेटलाइट की जो सीरीज है उसके बारे में हमने देखा था तो आज हम स्टार्ट करेंगे रिसेट रडार इमेजिंग सेटलाइट सीरीज और में में जो इसके फीचर्स है वो चीज़ देख लेता है रडार इमेजिंग से किसके द्वार होगी इस रोग के द्वार होगी जनली किस पर काम करती है माइक्रोवेव के उपर काम करती है इत डिफर्स प्रोम आया एरस सीरीज बाइविंग ए मल्टी मोड सिंथेटिक अपर्चर डार किसके उपर काम करती है तो यह चीज इंपोर्टेंट है जो आरे सेट के बार में याद रिखना है कि यह सिंथेटिक अपर्चर डार के उपर काम करती है और बेसिकली सेरीजन ऑल वैदर इमेजिंग सेटिलाइट सीरीज है इसका जो एडवांटेज है वह है कि माइक्रोवेव रिजन पर काम करती है और माइक्रोवेव रिजन का क्या कि यह आल वैजर सेंसर होते हैं इसके अंदर मीस हमारे पर चाहें क्लाउड्स हो या स्नोई स्नो गिर रही हो उस वाले वैदर उती है वह ज्याधा होती है तो यह ऊंदर्मे रहती है रहती है जूसरी बात आहिक शैम! प्रister Das अर्फ पैसल कॉर्ष रिजन करते हैं तो यह चीज ने क्यों आधिक रखें और तो हम दिन में तो यूच करी सकते है और नाइट बहु करusan है भले सकते हैं पहले संध't अभीलेबल ना हो नाइट के दौरान भी हमारे पास एक्टिव सेंसर के हेल्प से हम जो इमेज़ेज हैं वो नाइट में भी क्रेट कर सकते हैं और इसेट प्रवाइटेजेज ओबर दा अर्लियर इंडियन अर्थ अब्जर्विशन सेटलाइट्स ओफ इरस सीरीज विच रेलाई मेली ओन दा अप्टिकल और इस्पेक्टल सेंसर विच के नोट इमेज एरिया दूरिंग नाइट आज वैल अज कवर्ड वाई स्नौ एंड यह जो भी ामारे पास अद्वांटेज है जो एक और टो दा ऑईर और चृरी जो के हमाबास ओप्सक्टिकल और इस्पेक्टल सेंसर के सात हो थी है मरक्पास आई-ब कढ़ हमारे पास रडार इमेजिंग सेटलाइस सीरीज है उसके काफी एडवांटेज़ है उसके पाद राइसेट टू इस फिर्स सेटलाइट ऑफ राइसेट सीरीज इडवाज लॉंग सक्सेस्फुली बाइद इस्रों ट्वेंटी ट्वेंटी अप्रेल 2009 पी एसल्वी सीट्वल अ सक्सेस्फुली लॉंच वी थी वो जनरली हमारे पास सीवेंट ऐसे यार पेलोड अपरेटिंग इन मल्टी पोल्राइजेशन एंट मल्टी इसल्यूशन बोर इट इस प्लेज़ अटन एल्टिटूड ऑफ 50 किलोमेटर अबव दार सर्फेस एंड हैविंग अन इंक्लिनेश सिरीज का और इसके अल्टिटूड भी आप याग रखते हैं 550 किलोमेटर है और हमार पर इंक्लिनेशन 41 डिग्री है मारे पास और यह काम किसके उपर करती है ऐसे आर गूपर काम करती है सीवेंड ऐसे आर गूपर काम करती है अन इसेट का मेल नी जो फोकस था भाम अर पस अग्रिकल्चर के उपर था तो प्रोवाइड रिक्वेसाइट टेंपरल सेंप्लिंग केपेवल्टी विच इंपोर्टेंट फोर मॉनिटरिंग खरीफ क्रॉप प्रोड्यूजड दूरिंग मॉन्सून सीरीज सीजन मॉन्सून सीजन तो अरे पास आरे श्माइड का जो में परपस था वह एग्रिकल्चर की यह फिर क्रॉप मॉनिटरिंग का पर्पस अम्हार पास क्रॉप कि ने क्रॉफ हो रही है उसको मॉनिटर करने के लिए हमने आरे शेट तू सेटलाइट को लौंच किया यह जनरल यह माइक्रोव रीजन पर काम करती है और उसके बाद हमार पस आयरस सेट जो सेटलाइट थी अमार पाँ उनसे डिफरेंट होती है मर पस तो इसका जो मेकरेंजम होता है सेंस करने का वो भी डिफरेंट होता है दा सीवन्ट फ्रिक्वेंशी ऑप्रेशन ऑफ राइएट अल्सो एंसर्स वाइड एप्लिकेवल्टी डेटा इन्द थ्रस्ट एरिया लाइक वैजिटेशन वैजिटेशन के लिए फोरेस्ट्री स्वेल मस्ट्र जेलोजी सी आइस कोस् कोस्ट्र प्रोसेश मैनमेड ऑब्जेक्ट इडन्टिफिकेशन साइक्लोन के लिए जो नेच्रल डियास्टर्स होता है लेंड स्लाइट हो गया फ्लड मैपिंग उसके लिए उनको मोनिटर करने के लिए यमारे पास राइसेट का यूज किया जा सकता है राइसेट वीज अ सेट की जो पहली सक्सेश्ट फुली लॉंच हुई थी वहार पास राइसे टुव है उसी के बारे में देख रहे तो इसको हम सब्सक्राइब अप्यों क्याता है यह इंपोटेंट है कि हमारे पास ऑप्शन में दिया जाएगा कौन से सटलाइट को सटलाइट करते हैं तो व वो हमारे पास इंडिया की जो बॉडर है उनके ऊपर नजर रखेवे होती है जिसके लिए सेक्यूरिटी जो हमारे पास है उसमें हेल्फुल होती है तो इसको हम क्या है सपैस सैटलाइट भी कहते हैं तो यह जो कुछ-कुछ पॉइंट्स है जो आपको याद रखने आरे सेट क्याँ पढ़ा का संसिंक्रोनाजाइशन ती मरभास चुछ फिर्फ गोर्स टेसेशनरी सटिलाइट के उपर है तो सेकिन्हसेसिनरी सेटिलाइट गौर ऑपर है उसे अकूम्युनिकेशन सटिलाइट होती है तो चरक्ति आपको आपको याद रखने ह्ढ़ी है जिए सेर्श सेटलाइट एपलेंट इंसेट वने इट इस सीरीज ऑफ मल्टी परपज सेटलाइट लॉंच बाइए इस रो टू प्रोवाइड इंडिजिसनर सर्विसेज इन टेली कॉम्निकेशन तो इसका जो मेन फोकस है इंसेट सीरीज का तो आपको नाम से प्रते चल रहोगा कॉम्निक और जो हई अर्थ और आर्वीट के अंदर होती है और जीह स्टेश्नरी है तो इसका मैं नहीं बताया कि वह जैंडिजुस अध्यिजन्ब मिड़ाड सेटलाइट के लिए nuclear umdra की अपरेशंस के लिए गो इंडिया में इसका चीया के लिए शहर संसे होथ है इंडिया के लिएerek चेयरिय वह इंसेट होती कि इस देवल्प्र जोईंटे ले इपार्टमेंट अब चे लिए ट्यनेफ उपकी स्पेश क्योंड सीरीभाटर सब्सक्रेशर दूर्शन तो यह जनरली कम्मुनिकेशन से रिलेटेट है और मेटरलोजिकल देपाटमेंट से रिलेटेट है तो इन्सेट की सीरीज अमर पर यह सारे देपाटमेंट ने मिलकर डवलप किया है नाउ इस बिन रेप्रेसेंटिंग वन अफ दे लार्जेस्ट दोमस्टिक कम्मुनिकेशन से रिलेट सिस्टम इन पैसिविक रिजन प्रोवाइदिंग अबाउट 175 टांस्पोंडर इन सी के यू एंड एस फ्रिक्वेंसी बैंड इंसेट स्पेस सेग्मेंट कंसेस्ट ऑफ 24 सेटलेट आउट ऑफ विच 11 सेटलेट सच इस इंसेट 2E इंसेट 3B 3C कलपन कवन आड़ Não डुक्त अलिए ंसेट 2phe तो मेंजन चैर किसिसा इंसेट 3E जनराली अब तक हमारे पास इंसेट की जो सिरीज है उसके अंदर के 24 सेटलेट्स है जिसमें से नाफस 11 सेटलेट्स कि एकजम्पल है इसे इंशन टो रिए इंशन 3가지 हो गया ध्रीज Teachers के जो सट्रेट नाम हो है यह गयरे सेटलाइट के दो झूंत के नाम हो गए मैं ले लिंद्ध नाम हो गई तो आपको वह नाम नहीं याद रखने लेकिन अभी इंसेट की कितनी सेटिलाइट्स अमरे पास काम कर रहे हैं तो वह चीज आपको याद रखने 11 कर रहे हैं आप टोफ ट्वंटीफूर तो आपको जो एक्जामपल दिये गए हैं उसके बारे में क्या इंपोर्टेंट फीचर है वो इस परेगराफ में से मैं आपको इस्टार मार करके दे रहाँ बार बार कि एक तो यह हमार पास जियो स्टेशनरी और बिट में काम करता है टो यह हमार पास के जियो स्टेशनरी चिलोमेटर विटे है चीज भी important और उसके बाद के दे के लिए जिए अंदर आती यह फो भब लोगों यह जिस्ट परफस के लिए इंपोटन्ट मार पास ऐसी कॉंसेकर होता है और जो इनका रिवालूशन होता है रूंड और्बिट वह हमार पास इक्वल स्पीड पर होता है तो हमारा पास क्या लगता है कि एर्थ के जस्ट उपर पोजिशन पर वो अभग लेबल है उसी पोजिशन पर मारे पर सम्मिशा वा सेटिलाइट्स रहती है इसलिए हम उनको क्या कॉम्मुनिकेशन प्रपाइज के लिए या फिर माँवार पास वेदर के मॉनिटरिंग के लिए मैं वेदर मॉनिटरिंग पृपच के लिए यूज करते हैं तो कम्यूनिकेश्टन सेटलाइट्स एम और पस जिवे स्टेशनरी और बिटो कॉम्मूनिकेशन का एक इंसट सीरीज आपको याद रखने हैं वहारे पास पोलर अर्बिट और यह सटेशनरी और यहाँ वहांगर आपको समधा रखا हैं तो अवह अमारे पास हमने क्या देखा आ रहे सैट देखा और इंडिया के ति अब हम ग्लोबली देखेंगे जो एक्जाम में पूछा जाते हैं बहुत जाद है इंपोर्टेंट है और उसके लिए पर आप लेंद शाट सेवन यह इस पर तो आप 45 स्टार मार्क कर लीजिए इसके बारे में यह चीज पूछी जाती है कि ETM plus अब ETM plus क्या होता है वो भी आमें पता होना चाहिए तो हमारे पास जो satellites है यह हमारे पार landsat की satellite series है 1234567 जिसमें से अभी operational कौन सी हमारे पास एक तो 5 है और हमारे पास 7 है और mostly जो exams में पूछी जाती है वह हमारे पार landsat 7 जो operational है उसके अंदर sensors कौन सा यूज होता है वह हमारे पास ETM plus अब ETM क्या होता है ETM plus क्या होता है MSS तो मैंने आपको अल्लेडी बता रहे हैं और TM भी बता रहे है MSS के multi spectral scanner है और TM में पास thematic में पर है और ETM के आपको याद रखनी है कि ETM plus के अंदर ETM plus होते हैं तो sensor ETM plus के sensor के अंदर हमारे पर spectral bands कितने होते हैं टूटल आठ होते हैं हमारे पर स्वारी साथ होते हैं कि साथ प्लस एक आठ होते हैं और जो ETM के अंदर है वो जो TM हमारे पर थेमेटिक में पर उसके अंदर साथ होते हैं तो यह चीज आपको याद रखनी है कि ETM plus के अंदर हमारे पास कितने 8 spectral bands होते हैं हमारे पास वो कौन-कौन से होते हैं वो important है हमारे लिए वैसे आपको हो सकता है कि लास्ट येर लैंट हर 7 पूछा था इस बार लैंट सेंसर होते हैं और लैंट से 6 के अंदर ETM शैदिया नहीं पूछेंगे क्योंकि हमारे पास और विट को अचीब नहीं कर पाया operational नहीं है operational जो उससे related question आ सकता है तो फिर से हो सकता है लैंट सेवन पूछ ले उसके अंदर ETM प्लस सेंसर होता है और साथ हमारे पास बैंट्स होते हैं आठ बैंट्स होते हैं तो यह आपको जो सेकेंड टेबल है यह लिए भूट यह वो देख लीजिए कि हमारे पास multispectre scanner होता है उसके अंदर 4 बैंट होता है और कौन-कौन से green red राट नियर infrared और नियर infrared इसका specialization है नम्मे कितना मिलता है 80 मिलते है तो special resolution आपको याद रखना है उसके बाद हमारे पास जो most important last year question आयते वो इसके basis पायते special resolution के बैस पह जैसे लेंडाड 7 के अंदर कों सा सेंसर यूज होता है ETM-pludes sensor होता है और उसका special resolution कितरा होता है 30 मेटर होता है अब ये चीज़ आपको एक्जाम में नहीं गिवन होती है कि लैंडाड 7 का जो special resolution है वो चीज़ आपको गिवन नहीं होगी लेकिन उसके याद रखना है तो जनरली जो लैंट सेवन है उसका स्पेशल रिजोलुशन कितने हैं मोस्टली 30 मीटर होता है और हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट इस प्रेक्टिल बेंड जो होता है उसके बेसेज पर भी डिपाइंड करता है स्पेशल रिजोलुशन तो यह चीज़ देखते हैं कि एनन स्थमेटिक मैपर प्लस में हमारे पास आठ बेंड है एक दो तीन चार पांच छे साथ और हमारे पास एर्थ कौन से है पैंक्रोमेटिक वाला पी ए एन वाला तो यह आठ बेंड से हमारे पास टोटल और यह हमारे पास आठ बेंड एक्जांस में पूछे जाते हैं अब इसके अंदर कौन-कौन से होते हैं वह चीज़ आपको याद नहीं रखने हैं लेकिन हमारे पार स्पेशल रिजोलुशन याद रखना है ब्लू के लिए 30 मेटर है ग्रीन के लिए 30 मेटर है रैड के रिजोलुशन होगी हमेशा आपको ज्यादा मिलेगी आज कंपेट हुदा अधर स्पेक्टल बैंड तो थर्मल के लिए 60 मीटर है मीड इंफ्राराइड के लिए 30 मिटर है विजबल लाइट के लिए जो पैंक्रोमेटिक इमेज क्रेट करता है वह हमारे पास उसके लिए 15 मी एक्जाम्स में पूछा जाता है वो यह है कि उसके हमारे पास special resolution और उसके sensor के बारे में तो यह चीज आपको अच्छे से याद रखना है फोकस जो याद रखने वह 30 मिटर पर आपको फोकस करना है कि लेंड सेट का जो special number of pixels कितने होंगे उस image में इतने एरिया को cover करने के लिए वह निकालना होता है तो मैं वन किलो मेटर लेके ही चलता हूं बाकी कैलकुलेशन आपको लेना तो देख़र वन किलोमीटर का मतलब कितना इसको मीटर में चेंज करो गया so ग्रीच उलसके है और इसका सफिचल डिजयोलिशन कितना है मिनस एक पिक्सल जो हो और रिया को कवर करेगी वो करेगी हमारे पास 30 मेटर इंटू 30 मेटर को कवर करेगी तो इतना एरिया जो एक पिक्सल के द्वारे कवर होगा और हमारे टोटल एरिया कितना कवर करना है इसलिए मैं कर रहा हूं वो टेबल आपको याद करनी अच्छाथ है उसके बाद हम देखते हैं रडार सेट क्या होता है रडार सबस्टिकेटेड अर्थ ऑब्जरवेशन सेटलेट्स ऑफ कनाड़ा यह हम क्या देख रहे हैं वर्डवाइड देख रहे हैं हम ग्लोबल स्पेस प्रोग्राम्स देख रहे हैं इससे पहले जो देखे थे हमने इंडिया के देखे थे अब हम ग्लोबली देख रहे हैं तो यह क्या है अर्थ ऑब्जरवेशन सेटलेट से कनाड़ा आगा रडार सेट इट वाज बिल्ट अंडर देख अंडर देमेंट ऑफ कनाड़ीन यह एंडर एट इसके बार में जो रडार सेट के बार में याद रखना वो सबसे पहली चीज में नियर पोलर पोलर संसे एंडर होता है अब संसिंक्रोन ऐसे और पिलर है तो हमारे पास एल्टिटूट इसका कम होगा तो एल्टिटूट जनरली कितना होता है ना सेवन नैंटी एट किलोमेटर होता है और यह सैटलाइट्स के लिए अर्थ अब्जर्वेशन सैटलाइट्स और इंकलेनेशन अगर याद रिखना है तो रख लीजिए इसके अलावा क्या है कि यह जो रैडार सैटल सैटलाइट्स होती है वो हमारे पार आर्थ को एक दिन में एप्रोक्सिमेटली 14 टाइम्स कवर करती है और जो हमारे पास इसको मीन्स और बिट का जो रिवालुशन एक पूरे और बिट को कवर करने के लिए 100.7 minutes complete करने के लिए जो और बिट को रिवालुशन को रिवालुशन तो बात है बस आपको वो याद रखनी है रडार सैट के बारे में पोलर संख्रोनेस और बिट तो इल्टिटुट कम होगा मारे पास उसके बाद यह जो अमारे पाइब करती है 14 ताइम्स पर डे अर्थ को एक ताइम एक दिन में 14 बार लग वो कवर करती है उसके बाद अमारे पास और बिट को कंप्लीट करने के लिए इसको यह जरूत होती है तो यह दो तीन पॉइंट से आपको याद रखने मारे पास रेडार साइट बन एज डस्क डाउन और बीट विच इनेबल लिट तू क्रॉस डाइकटर राट डाउन एड़ डस्क अभी अभी जो रेडार साइट वन एड़ और यह आपको अल्लेड है और य जैसे कि मैंने आपको लेड़ी पढ़ा रखा था कि हमारे पर क्या होता है उसका मीन सिर्फ डाउन टूड़ डस्क और ऑर्बिट क्या होती है कि जो आर्थ होती है जनरली दिखा जाए तो हाफ पार्ट पर हमारे पर सट्लाइट पर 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 नहीं गिरती है तो वो जो सब्सक्राइब अब्रबिट रहती है तो हमारे पर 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 सब्सक्राइब करती है और मैंने यह जो अपना संग्रोनस जो अर्बिट पढ़ाया था उसका एक स्पेशल केस होता है वो मैंने वहापर बताया था आपको तो आप वह मेरा वीडियो लेक्च्चर देख सकते हो व रडार साथ वन का ही लिया था मर पर फॉर्द दिस और विट कीप सोलर सेल एरेज ऑफ दो सेटलाइट सिज अलमोड कंटिनुएस सं लाइट एंस्ट एंस्ट्राइट टो रिलाए उन सोलर एनर्जी रादर दन बैटरी पावर्ड तो सेम चीज़ है कि अब्री टाइम जो हम रडार साथ एसेर पावरफुल माइक्रोवेव इंस्ट्वेंट विच ट्रांस्मेट से माइक्रोवेव एनर्जी पल्स इन सी बैंड हैविंग 5.3 गीगार्ट फ्रिक्वेंसी टू दा अर्थ एसेर मेंजर्ट अमांट अफ एनर्जी डैट इस रिफ्लेक्टेट बैट टू इस चीज आप याद रख सकते हो ना रैडार सेट के बारे में और इसके अंदर पताएए कि माइक्रोवेव जो एनर्जी पल्स होती है वह ट्रांस्मेट होती है और फिर जो रिफ्लेक्ट बैक होती है उनको वह मेंजर करता है जो सट्राइट होता हुँनको मेजर करता हुस इस वाइड वाराइटी वाइट वीमट्स विच एन केप्टर स्वाथ व्रॉम 45 तो 500 किलोमेटर विज रिजॉलुशन ऑफ 8-100 मेटर एंट इंसिदेंस एंगल फ्रॉम 10 डिग्री तू 60 डिग्री तो हमार पर में के याद रखना है इसका विजॉलुशन याद रखना है जो र दार कर सकते हैं कि रैडार 3वनीज मीट्रेट ट्रेवल पॉर्लम जो रेडार सेट वने वोच हरीजेंटल टू दार अर्ट्रबेस ऑज जयनेंडरर होरीजेंटल्ली मुलराईज होती है जिसके अंदर चनलों गति होरीजेंटल डिरेक्चिन को से होसके मेंग्ली तोजेंग लो एंड एक्टेंड डाइड विच आरे क्लेक्टिवी टम्डाइज बीम मोड तो इसके अंदर के हमारे पास बीम मोड होते हैं जो जनरली साथ होते हैं और वह साथ कुन-कुन से फाइन भी मेंजिज चर्ट करता है स्टेंडर वायड इसके ऐसे आर्ण इसके लीड एक्टेंड लो एक्टेंडर आई पर यह सब नहीं इतना एंपोर्टेंड एक्जंप पर पर जितना के रिजॉलुशन और इसका किसके बेस पर ही काम करती है वह च प्रिमेर अर्थ और अब्जर्वेशन रडार रेमोट सेंसिंग इसका जो बेसिक प्रिंसिपल्स होते हैं जैसे हमारे पास रेडार सेट वन के अंदर क्या था इमेजिंग मोड था और और विटल पेरामेटर जो भी तो वह रडार सेट न्दर भी एए उसके अलावा जो इसके अंदर अफ्ग्रेडेशन वह क्या है कि रिजॉलुशन अमारे पास कितना तीन मिट्र का मिल जाता है हमारे पास हाई रिजॉलुशन इमेजिंग करता है वह पर काम करते है रडार सेट बन तो यह कह है होर्जोंटल के साथ सब वर्टिकल पोलराज़शन इम्मेजिंग मोड पर भी काम करता है तो इसके अंदर दोनों है मरपस रडार सेट टू के अंदर और लेफ्ट एंडर राइट लोकिंग इमेजिंग ऑप्शन सो थे इसके अंदर सुपिरियर डेटा स्टोरेज एंड ओन बोर्ड जीपेस रिसीवर फो मॉनेटिंग सेटलाइट पोजिशन तो यह सारी चीज़ें के रडार सुट टू की अपग्रेड़ेड बर्जन के फीचर्स दिखा रहे हैं कि क्या क्या होता है हमारे पार सबसे पहले तीन म पोजिशन को मॉनिटर करता है तो यह सारी फीचर्स हमारे पार रडार सा टू के बारे में जो मैं पढ़ने हैं और यह याद रखने हमें इससे बीसे हमारे पास क्या थेओरी के कोशन बन सकते हैं तो इसलिए आपको यह बन माक्स नहीं तो आप देखते हो अगर प्रिवेस के लिए यूज हो रहा है और कि प्रिंसिपल वह क्या मेकनेज में उसके स्क्राइब करने का वो सारी चीज़ अगर हमां पता होंगी तो वह आप्शन्स को जो भी गलातों का उसको हम एलिमिनेट कर सकते हैं तो इसलिए हमार अपस यह चीज़ पता होनी चाहिए रडार सेट सप्लाइब डेटा टू मॉनिटर एन्वाइन्टल चेज़ें निच्रोल रिसोर्स और एट अट नैशनल सब्स गलोबल लेवल इट अल्सोप्रवाइब इंपोर्टन इंफरमेशन इन दा फील्ट्व अग्रील्ट्चर है ड्रोलोजी काट्रोग्राफी फोरेस्ट्री औस एंड कोस्टल मॉनिटरिंग फॉर बहुत साइंटिफिकेंट कमर्शियल वीज़ तो इसके क्या एप्लिकेशन से जो के याद करने है एन्वाइंटल चेंज़ को मैनिटर करने के लिए या फिर नैच्रल रिसोर्सेज जो है अबलेबल अर्थ के उपर चाहे वो नैशनली कवर करने हो या ग्लोबल लेवल पर उसके लिए भी रेडार सेट यूज हो सकता है उसके अलावा क्या क्या है एग्रिकल्चर की इंफर्मिशन हाइड्रोजी कार्टोग्राफी फोरेस्ट्री ऑसेनोग्राफी कोस्टल मॉनिटरिंग चाहे वह साइंटिफिक परपस के लिए या है को सेंसिंग सेटलेट सेकुकवाइब यूज हाश्यूरी यह अन्य सब्सक्राइब हो कर देख लए तो यह मौ क्या होती है क्मЕर्चल सेटलेटि से इंके बारे में छिजश हason रखनेस वाली हो भी मैं आपको बता में तो हमार पास इनके special resolution को ऊपर focus रगएगा और इसका purpose क्या है उसके ऊपर focus रहेगा purpose तो आपको नाम से बता चल रहा है कि हमार पार commercial remote sensing satellites है तो उसी purpose के लिए यूज होती है तो भी देख लेते हैं क्या है इसका तो quick bird क्या है हमार पास quick bird is a remote sensing satellite of digital globe which is a commercial imagery provider company with headquarter located at Longmont Colorado USA USA में up to date digital globe launched four commercial satellites namely early bird one quick bird world view one and world view two in December 1997 October 2001 September 2007 and October 2009 respectively digital globe lost communication with early bird one after four days of its launching but other satellites are functioning successfully तो वो चीज हमें नहीं पढ़ने है हमें quick word के बारे पढ़ना है अगर उसके related आ जाए तो अमेरिका का इसका headquarter है अमेरिका के अंदर और उसके साथ साथ क्या है early bird one अगर आपको तो नाम याद means option में मिल जाए exam में तो आप eliminate कर सकते हो क्योंकि फंक्शन नेवल नहीं है क्योंकि चार दिन के बाद वो लॉंच के चार दिन बाद वो काम करना बंद कर दी और जो बागी सब्सक्राइब करती है किसका कमर्शियल हाई रिजॉलूशन इमेजरी आप दा आर्थ तो आर्थ अब्जर्वेशन सब्सक्राइब के लिए के लिए अर्थ की जो हाई रिजॉलूशन की इमेजरी क्या है हम क्विक बड़ के द्वार ले सकते हैं इट वाज लॉंच रॉंच रॉंच वेहिकल इंटू 600 किलो मेटर और अभी हमारे पास क्या है पोलर और्विट मेंस लो अर्थ और्विट के अंदर लॉंच की गई थी जो इसकी पोजिशन ने वह 600 किलो मेटर है अब अब दाइट सर्फिस इट आजए स्वाथ विर्थ विर्थ टुट टू फॉर्टी किलो मेटर इट ओफर्स इमेजिंग वीद दे जीरो पांट सिक्स 1 इन्टो 0.6 1 मेंटर पैंक्रोमेटिक एड़ 2.44 इन्टो 2.44 मल्टिश्पेक्ट्र स्पेशल डीजियोलूशन तो मेंम याद रखना है क्या याद रखना है वो हमें से चीज याद रखने है उसका special resolution अब special resolution दो पर काम है दो चीज का है हमारे पास special resolution quick bird का एक तो है panchromatic image के लिए और दूसरा multi-spectral special के लिए multi-spectral scanner के लिए तो panchromatic के लिए हमारे पास कितना है 0.61 meter into 0.6 meter तो जो special resolution वो हमारे पास एक पिक्सल के एरिया का फॉर्म में दे रखा है 0.61 into 0.61 meter और multi-spectral के लिए कितना है 2.44 into 2.44 meter तो यह चीज आपको याद रखनी है quick bird के लिए उसके अलाबा कहा है कि its revisit time ranges from 1 to 5 days it is 4 satellites which obtains the highest resolution commercial imagery of the earth after world view 1 and world view 2 and do i1 तो अमारे पास 4 satellites है जिसको जो अमारे पास high resolution की imagery ले सकता है हमारे पास high resolution की image हमें मिल सकते हैं और view quick bird से इसके अलाब हम आपको world view 1 और world view 2 और do ibn जो देखते हैं लेकिन हमारे पास main के आप अपड़रा है क्विक बढ़ के बार में क्विक बढ़ के बार में जो में याद रखना है वह आप पस special resolution 0.61 meter into 0.61 meter panchromatic के लिए multispectral के कितना 2.44 into 2.44 meter है तो यह मैं बार-बार इसलिए बोल रहा हूं कि आपको यह चीज याद हो जाए मारे पास it has a greatest capacity of onboard storage of data than any other satellites it is capable of acquiring more than 75 million kilometer square of imagery data yearly and also allowing digital globe to update its image library at rapid speed the high quality satellite image imagery of keyboard is commonly used for map creation change detection and image analysis अब हमारे पास इसका purpose देखो गया तो किस किस के लिए यूज होती है क्विक बड मैप creation के लिए change detection किसी भी अर्वन का development कितना वह वो चीज देखने के लिए इमेज analysis तो हमारे पास high special की special resolution की images create होती है तो हमारे पास image को easily analyze भी कर सकते हैं तो इसका बहुर का हमारे पता चल गया उसके अलाबा क्या देखना है कि जो resolution है और इसका जो revisit time है वह हमारे पास one to five days है में इस एक प्लेस से अगर एक दिन बाद गुजर दे तो उसके एक से पास दिन के अंदर वह वापस वह से गुजरेगी तो उसका जो revisit time है बहुत short है इसके लिए हमारे पास के change detection हम देख सकते हैं उसका किसी भी प्लेस का तो एक तो इसके यह जो वर्क है किस परपज के लिए हमारे पास हुज होता है उसका application क्या वह देखना और उसके specialization देखना और one to five days उसका रिविजट है में यह चीज़ देखनी आपको क्योग बढ़ के बारे में दूसरा जो है वह हमारे पास आइको उसके बारे में क्या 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 पढ़ना हम है आइको जीजे सटलेट्स अब जीओ आई पासओ लिडर्फाती आइकोट्रवेत सटत्रव तरभ जीओ लेकोट उसके बास या क्या धश्यू sharks यू इंक उडर आधकोनव नियुक्ट आइको बुट 99 बट अनफॉर्चुनेटली इट नेवर अचीव्ड इट्स और विट सब्सेक्वेंटली ए सेकेंड आइकुनोज वा लॉंच्ट सक्सेश्विली और 24 सब्टेम्बर 1999 तो सबसे पहले हमार प精 10.81 यह जंरली किरेंशन होता है कि सेे एक्टाइट से और पाश तो यह कमोढेशिन नहीं करना है खुदको कि inclination बार-बार मैं बोल रहा हूं तो वह इक्वेटर से कितना inclination और्बिट का वह चीज होती है मार पर दो और विट प्रोवाइट से डेली एकसेस्ट सु रीजन्स विदिन एड़ फिफ दिग्री ऑफ नादर त्री डै रिविजिट विदिन ट्वंटी सिक्ट डिग्री ऑफ दैद ना दिन एन जो जो अमार पर रीजन को यह जो कबर करती है जो अमार पर नाधिर पॉइं्ट होता है उससे अगर फुल्टी तो वह आपको एक बार पढ़ लेनी है कि अगर कोई पूशन पूर्टता है तो आप देख सकते हैं लेकिन इतना इम्पोर्टन है जितना कि यह चीज इंपोर्टेंट है कि satellite प्रोवाइड इमेजरी विदे स्पेशल रिजॉलूशन ओफ वन मिटर इंटु वन मिटर इंट पैंक्रोमेटिक बैंड और 44 मिटर इंट मल्टी स्पेक्ट्रल बैंड तो यह जो हमारे पास है 44 मिटर यह गलत लिखा हुआ अच्छली 44 मिटर नहीं होगा यह 4 by 4 मिटर होगा तो जैसे यह 1 by 1 मिटर हमारे पैंक्रोमेटिक बैंड के अंदर स्पेशल मिलता है वैसे मल्टी स्पेक्ट्रल बैंड के अंदर जनरल यह आपा 4 by 4 मिटर का रिजॉलुशन मिलता है तो यह जीज़ आप जम्हें नोट्स प्रोवाइड करूंगा टेलिग्राम पर तो यह आप अपने नोट्स में करेक्ट कर लेना उसके अलाबा किया है कि स्पेशल रिजॉलुशन होता है तो यह आप कन्फूज मत करना कि पैंक्रो मिटर के अंदर हमारा पास थोड़ा रिजॉलुशन बैटर मिलता है अच कंपियर टुदा मल्टी स्पेक्ट्रल बैंड के यह आप अपने नोट्स में सही कर लेना यह चीज़ कर लाता है यह आप इसलिक्ता रिजुक्त आपको अगया सब्सक्राइब दोस्त पूर्पस से हमार पर अप्र डेटा को क्लेक्ट कर सकती है हमार पर आप सेटलेट कलेक्ट डेटा इतर रेट ओफ ओबर 2,000 km2 पर मेटर जे रिजल्ट इता इस कलेक्टटेड ओबर 250 मिलियन क्लोमेटर स्कुरेर ऑफ इमेजरी ऑफ दा आर्थ सब्केड डिजितली हाई स्पेशल इस पेशलिशन इमेजरी कलेक्टेड वा ऐकॉनोज इस बिंग लार् एंस्पोर्टेशन के लिए सिटी अंड अर्बन प्लानिंग के लिए इसके अंदर जो हमारे पास है वो थोड़ी ज्यादा इस्पेशल रिजॉलुशन मिलता है एस कंपर टुदा को बड़ तो यह कंपरेजन भी आपको एक चीज़ ध्यान में रखना है क्योंकि इसका जो हमा मारे पास के जना था 2.44 मेटर था तो यह आपको कंपरेजन द्यान में रखना है क्योंकि बड़ का तोड़ा स्पेशल रिश्चन बेटर होता है मारे पास एस कंपरेट टुदा आइकुलुश अब आपास थाड़ है और वी उसके बार में भी देख लेते जल्दीश है और क्या मारे पास इस एन अनादर गूर्प ऑफ सैटलाइट बेलोंगिंग तो जी ओ आई फॉर और व्यू सैटलाइट्स है बिन लॉच्ट ऑफ बाई जी ओ आई और वी बन वास लॉच्ट इन अप्रेल नाइटीन एज एज एन एट्मोस्फियर मॉनिटरिंग सैटलाइट ड वेदर डेटा मिलता है मारे पास फॉलेंग दिस युवाई लॉंच्ट और व्यू टू इन अगस्ट नाइटीन एंटीन सब्सक्राइट प्रवाइट्स इमेज्ट इमेज्ट ऑफ और वार्मिंग कमर्शियल फिशिंग एंवर्मेंटल एंड कोस्टल मॉनिटरिंग तो यह सब्सक्राइब का परपज के वह आपको याद रखना है एक्जम पॉइंट व्यू से इन जून टुसाइब थर्ट सट्लाइट्स ऑफ दो सीरीज और व्यू 3 वाज लॉंच्ट सक्सेफुली और व्यू 4 वाज लॉंच्ट इस सप्टेमबर 2001 बट दिस सट्लाइट फ्यू ट एक्विप्ट विद्धे केमरा टू टेक मेज़ेज विद हमारे पर इसका जो रिजॉलुशन वह कितना बन बाइबन मीटर इन पैंक्रोमेटिक एंड फूर बाइफू मीटर इन मल्टी स्पेक्ट्रल इस्पेशल डिजुशन तो मतलब हमारे का याद रखने वाली एकी ची और विव थिरी जो के मारे पास इमेजरी को अब्जर्ब करने के काम आता है मारे पास तो यह चीज भी आपको याद रिखने है इसका भी रिजॉलुशन आपको याद रिखने है इस पेशल डिजुशन आटे स्वाथ विर्थ ओव एट किलोमेटर इट इस एन इट इसन एए फॉर सेवंटी किलोमेटर अभी हमारे पास के लोवर्थ और अर्बिट है तो संसिंक्रोनास और अर्बिट के अंदर आती है विज एन एक्विट्रोर्व ट्रॉसिंग टाम होता है और विट्री इस दा फर्स्ट कमर्शियल सेटलैट तो सप्लाई हाई रिजॉलुशन इमेजरी फ्रॉम स्पेस देर्फोर दा इमेजरी इस क्लेक्टेड बाइट इट कैन बी यूज्ट प्लानिंग प्रिसाइज मैपिंग और इंटेलिजन्स गैदरिंग तो आपको उसका स्पेशल रिजुलुशन कितना है और उसके लाबा कौन सी और विट्स के अंदर होता है उसके लाबा रिविजिट टाइम कितना होता है उसके लाबा इसका परपस क्या है वह चीज़ आपको एक्जाम पॉइंट आव याद रखने तो यह हमार पास इतना ही है है वह सारी सैटलाइट के बार में मैंने आपको ओबर वी दिया है और उसके रिलेटेट जीतना भी एक्स्प्लेनेशन में दे सकता था वह मैंने आपको दिया तो प्लीज आप गेट एक्जाम से परपस से पढ़ राए तो प्लीज आप मेरी जो भी पीडी ऐफ आप है जो म शेर कीजिए और जाज से ज़्यादा लोगों से मेरे चनल सब्सक्राइब करवाई है और आप मेरे साथ टेलीग्राम पर भी जुड़ सकते हैं जहाँ पर मैं आपको यह जितने भी नोट्स हैं पीडियाफ्स हैं वो आपको प्रोवाइड करूँगा तो टेलीग्राम का जो ल